JAI HIND दोस्तों। दोस्तों आप सभी का एक बार फिर स्वागत है आपके अपने सैनिक वेलफेयर यूट्यूब चैनल में। दोस्तों जनवरी 2022 के महँगाई भत्ते यानी DA DR के आंकड़े भारत सरकार ने जारी कर दिए हैं। यानी कि केंद्रीय कर्मचारियों, पेंशन भोगियों, जवानों को जो महँगाई भत्ता मिलता है उसके जनवरी 2022 के AICPIN अखिल भारतीय उपभोक्ता सूचकांक के आंकड़े जारी हो चुके हैं। उसके अनुसार आपके महँगाई भत्ते में क्या परिवर्तन हुआ है दोस्तों वो देखते हैं। तो दोस्तों जैसा कि आप सभी जानते हैं, हर महीने श्रम एवं रोजगार मंत्रालय द्वारा महँगाई भत्ते के आंकड़े जारी किए जाते हैं। अब जनवरी 2022 के आंकड़े आ गए हैं, उसके लिए 28 फरवरी 2022 यानी कि आज ये प्रेस रिलीज जारी हुई है, जिसके अनुसार आपकी जो महँगाई दर का मैं सीधे आपको आंकड़ों पर लेके चलता हूं, जो परिवर्तन हुआ वो कुछ इस तरीके से है। आप यहां देखेंगे ये दिसंबर 2021 के आंकड़े थे। हालांकि दिसंबर 2021 के जो आंकड़े थे वो जनवरी 2022 से मिलने वाले महँगाई भत्ते के लिए कैलकुलेट हो चुके हैं। अब जो जनवरी के जो आंकड़े हैं ये और इसके बाद पाँच महीने के आंकड़े आने के बाद इन छः महीने का जब कैलकुलेशन होगा तो आपको जुलाई 2022 से मिलने वाले महँगाई भत्ते का निर्णय होगा। तो इस तरह से जो जुलाई 2022 से मिलने वाला महँगाई भत्ता है उसके पहले महीने के जो आंकड़े हैं उसमें देखिए दोस्तों, अगर आप ओवरऑल देखेंगे तो पिछले महीने के 125.4 से ये पॉइंट फोर यानी कि 125.1 यानी कि ये पॉइंट थ्री माइनस हो गया है। इसका मतलब ये है कि यहाँ पर महँगाई दर घटी है, इस, इस तरह से ये जाहिर होता है। अब देखिए दोस्तों ऊपर लेटर क्या कहता है। तो देखिए दोस्तों ये हिंदी का जो लेटर है उसके मुताबिक जनवरी 2022 का अखिल भारत उपभोक्ता मूल्य सूचकांक 0.3 अंक घटकर 125.1 अंकों के स्तर पर संकलित हुआ है। सूचकांक में पिछले माह की तुलना में 0.24 प्रतिशत की कमी रही, जबकि एक वर्ष पूर्व इन्हीं दो महीने यानी कि पिछले साल के इन्हीं दो महीने के बीच 0.51 प्रतिशत की कमी दर्ज की गई थी। तो इस तरह से दोस्तों ये जो आंकड़े आते हैं दो महीने वर्तमान के आपस में प्लस माइनस बताया जाता है और उन्हीं पीरियड में पिछले साल की तुलना करके ये निकल के आते हैं। इस तरीके से छः महीने के जब आंकड़े आते हैं तो आपका महँगाई भत्ता जुलाई से और जनवरी से जो किस्तें दी जाती हैं उनका कैलकुलेशन होता है। अब इसको DA calculation table में देखते हैं कि यहाँ कितना प्रतिशत का वृद्धि हो रही है या घट रहा है।
तो दोस्तों अब देखिए कि जुलाई 2022 से आपका जो महंगाई भत्ता मिलेगा उसमें कितना इजाफा हुआ है। जैसा कि आप ये देख पा रहे हैं, ये जो 7thpaycommission का DA Calculator है, इसके अनुसार आप यहाँ पर क्लिक करें। पहले दोस्तों यहाँ दिसंबर का डेटा फिलअप कीजिए 125.4, तो आपके सामने जनवरी 2022 से मिलने वाला महंगाई भत्ता आ गया। अब आप देखिए यहाँ पर जनवरी का डेटा आप फिलअप कीजिए 125.1, तो ये आपका महंगाई भत्ता बढ़कर हुआ 35.09%। इस तरह से दोस्तों ये आपके जुलाई से मिलने वाले महंगाई भत्ते में ये इस तरह से आपकी वृद्धि हुई है। तो दोस्तों ये थी जानकारी महंगाई भत्ता के संदर्भ में। फिर मिलेंगे किसी नई जानकारी के साथ अगली वीडियो में। तब तक के लिए दोस्तों JAI HIND, JAI BHARAT.